22 जनवरी 2024 Ram Mandir में प्राण प्रतिष्ठा की तारीख तय होती है। तारीख को लेकर के बातचीत होती है और इसमें साधु संतों में भी मतभेद नजर आता है। प्रधानमंत्री का कार्यक्रम है, प्रधानमंत्री आने वाले हैं, उनके साथ तमाम गणमान्य व्यक्ति हैं जो प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के दौरान रहेंगे। इस बीच शंकराचार्यों के भी बयान आते हैं और उनके बयान में आपत्तियां आती हैं। दो शंकराचार्य के प्रत्यक्ष रूप से बयान आए और दो शंकराचार्य की तरफ से बयान नहीं आए, लेकिन अभी तक ये पुष्टि नहीं हुई कि वो कार्यक्रम में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। उनकी तरफ से आयोजन के लिए शुभकामनाएं भेजी गई हैं, जो चिट्ठी हमने पढ़ी चारों शंकराचार्य जो चारों पीठ है वहाँ से। हमारे साथ मिथिलेश नंदिनी शरण जी महाराज हैं, जो हनुमत निवास के पीठाधीश्वर हैं। हमने सोचा कि Ayodhya के जो संत हैं उनसे इस पर विषय पर जो ये कहा जा रहा है कि प्राण प्रतिष्ठा ठीक से नहीं हो रही है, शास्त्रों के हिसाब से नहीं हो रही, ये शंकराचार्य जी के शब्द हैं, तो इस पे क्या मत है यहाँ के संतों का और विद्या विद्वान लोग क्या समझते हैं? महाराज जी नमस्ते। आ, मेरा नाम अभिनव है और मैं The Lallantop की तरफ से आया हूँ। बस मैं यही जानना चाहता हूँ कि जो शंकराचार्य जी ने बयान दिया, आपने सुना?
जी, सुना है। आ, सनातन धर्म में एक मूलभूत जो स्थापनाएं हैं उनमें से एक स्थापना है जिसके विषय में कहा गया है एकम सत विप्रा बहुधा वदंती। एक तत्व है पर उसके जानने वाले देश काल के कारण, अपने अस्तित्व के प्रभाव के कारण उस सत्य को अनेक रूपों में कहते हैं। यही कारण है कि अनेक ऋषि हैं, एक ही सिद्धांत को लेकर के उनके अलग-अलग विचार हैं, अनेक स्मृतियां हैं, एक ही व्यवस्था को लेकर के स्मृतियों में भिन्न भिन्न निर्देश हैं, लेकिन इनसे कोई ऋषि छोटा नहीं होता, कोई बड़ा नहीं होता। जो इस पूरी परंपरा से परिचित नहीं है वो इसको विरोध मानते हैं, मतभेद मानते हैं। जो इसको समझते हैं, हम जैसे विद्यार्थी जो गुरुकुलों में रहे हैं और जिन्होंने शास्त्र परंपरा को पहचानने की कोशिश की है, वो कहते हैं ये सत्य के अनुसंधान की अलग-अलग अवस्थाएं हैं, इसलिए विरोध जैसी कोई बात नहीं है। आप ज्योतिष में जाएंगे तो गणित को लेकर, फलित को लेकर अनेक मत हैं, और जब ज्योतिषी उनका उपयोग करते हैं तो वो सब तरह के मतों का उपयोग करते हैं। फिर ये निर्भर करता है कि किस व्यक्ति का अभ्यास कैसा है, फिर वो अपने अभ्यास के अनुसार ज्योतिष के किसी एक अंग को लेकर अपने फलादेश को निरूपित करता है। तिथियों को निर्धारित करने में, मुहूर्तों का विचार करने में भी शास्त्रों में विवरण हैं। महीने चुने गए हैं, पक्ष चुने गए हैं, मुहूर्त चुने गए हैं, योग चुने गए हैं, नक्षत्र चुने गए हैं। एक विशेषज्ञ एक तरह का मुहूर्त, एक तरह का नक्षत्र शास्त्र की सीमा में चुनता है, वो ठीक है। एक दूसरा विशेषज्ञ उस मुहूर्त को, उस परिस्थिति को किसी दूसरे आयाम में देखता है और वो कहता है कि इससे बेहतर ये होता, ये करना चाहिए। ये सत्य के अनुसंधान और अच्छे तक पहुंचने की चेष्टा के कारण ये बातें सामने आती हैं। इन्हें विरोध के रूप में देखा ही नहीं जाना चाहिए, पर चूंकि सामान्य लोग को शास्त्र की और सनातन धर्म की सुधारता से ठीक-ठीक परिचय नहीं है, इसलिए वो इस आशंका में पड़ जाता है कि अरे ये तो विरोध हो गया, ये तो इन्होंने खंडन कर दिया, इन्होंने तो मंडन कर दिया। ये कोई खंडन मंडन नहीं है।
राम जन्मभूमि में श्री RamLalla की प्रतिष्ठा हो रही है। ये पूज्य शंकराचार्यों के, इस देश के सभी मनीषियों के, महापुरुषों की पीढ़ियों के तप और उनके संकल्प का परिणाम है। किसी के विरुद्ध होने, किसी के असंतुष्ट होने की बात व्यर्थ है, ये हो ही नहीं सकती। ये सब उन सब के सपने और उन सब के प्रयत्नों का समेकित फल है। अब उसमें बात सिर्फ इतनी है कि एक पक्ष एक स्वरूप निर्धारित किया गया, तो उनकी शुभकामना यह है, उनकी सद्भावना यह है कि उन्होंने कहा कि ये विचार यहाँ ऐसे होना चाहिए। आप कल्पना करें कि वही विचार वैसा हो गया होता तो जैसा विचार आज है, हो सकता है ये कहते कि ये ठीक है। तो ये तो सनातन धर्म की जो विविधता है उसका सौंदर्य है, इसमें विरोध क्या है?
लेकिन शंकराचार्य ने ये कहा कि मंदिर अभी अधूरा है और अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती है, तो इस पर क्या आपका क्या कहना है?
जी। आ, इस पर भी पहले से ही चर्चा आ चुकी है और मैंने एक सूत्र आपको अभी रखा है, वही सूत्र यहाँ भी काम करेगा। मंदिर में भगवान की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर के भी अलग-अलग विचार हैं। उनमें से एक विचार यह है कि जब कंप्लीट हो जाता है तब भगवान विराजमान होते हैं। उनमें से एक विचार यह है कि यदि शिखर बाकी रहता है तो मंदिर का शिखर बाद में बनता है, भगवान विराजमान हो जाते हैं और सम्मार्जन की प्रक्रिया होती है, वो फिर से होती है और शिखर पूजन इत्यादि के क्रम दोबारा होते हैं। दोनों ही विधियां शास्त्रों में उपलब्ध हैं और इस विषय का शोधन करने वाले भारत भर के जो मान्य विद्वान हैं श्री गणेश्वर द्रविड़ जी, उन्होंने इसको स्पष्ट किया है अपने एक वक्तव्य में, आपने भी देखा होगा। तो उन्होंने कहा कि दोनों पद्धतियां हैं।
अब जो शंकराचार्य हैं वो ये कह रहे हैं कि या, या शंकराचार्य नहीं, कुछ और साधुओं को मैं सुन रहा था यूट्यूब Facebook पे, तो उनका कहना था कि शिखर बनेगा तो शिखर ऊंचा होगा, उस पर जब मजदूर चढ़ेंगे तो मूर्ति नीचे रहेगी, तो वो भगवान के ऊपर उनका पैर होगा, इस तरह की बातें आई, तो इस पर थोड़ा और क्लैरिफाई कर दे।
बहुत बहुत बढ़िया, बहुत प्यारी बात आपने उठा दी है।
जी।
यही तो रामत्व है। प्रभु तरुतर कपिडार परते किए आप समान, तुलसी कहूँ न राम से साहिब सील निधान। श्री राम जी नीचे बैठे हैं और वानर सेना उस पेड़ के ऊपर चढ़ करके बैठ गई है और भगवान उनको हृदय से लगाते हैं। यही रामत्व है। हम सब जब कण कण में परमात्मा व्याप्त हैं तो कहाँ ऊपर हो गए, कहाँ नीचे हो गए, ये तो अपनी दृष्टि है। कोई महापुरुष किसी का भाव ऐसा भी है तो वो देखते हैं। भरत जी महाराज ने भूमि पर होने पर भी अपने को भगवान के बराबर मान लिया और ये Ayodhya उसका प्रमाण है कि उन्होंने गड्ढा खोदा, मही खनी कुश साथरी सुहाई। गड्ढा खोदा कि हमारे प्रभु भूमि पर शयन करते हैं तो हम भूमि पर बराबर शयन नहीं करेंगे, हम तो गड्ढा खोदेंगे, उसमें रहेंगे। नंदीग्राम में जाकर के देखना चाहिए। ये भी उन्होंने किया। महापुरुष हैं, संत हैं, सबके अंतःकरण में भगवान अलग-अलग भाव प्रकट करते हैं, वो अपने अपने भाव कहते हैं और सब भाव प्रणम्य हैं, सबका सम्मान है। जब आप किसी प्रैक्टिस में जाते हैं तो आपको किसी एक भाव के साथ होना पड़ता है, क्योंकि आप प्रयोग सबका नहीं कर सकते। ये सनातन धर्म की विशेषता है। यहाँ सभी आचार्यों का सम्मान होता है, सबका वंदन होता है, लेकिन जब आप अभ्यास में उतरते हैं तो आप सबका अभ्यास तो नहीं कर सकते, अभ्यास किसी एक विधि का करना पड़ता है। भगवान ने श्रीमद् भगवद गीता में कर्म का भी उपदेश किया, ज्ञान का भी उपदेश किया और भक्ति का भी उपदेश किया।
कर्म और ज्ञान दोनों का उपदेश भगवान ने किया और वह उपदेश करते हुए उन्होंने कहा कि ज्ञान की और कर्म की दो निष्ठाएं हैं। भगवत्पाद शंकराचार्य ने श्रीमद् भगवद गीता के भाष्य में अपने कहा कि दो निष्ठाएं कहने की क्या आवश्यकता है, तो उन्होंने कहा एक व्यक्ति में दोनों निष्ठाएं असंभव हैं, इसलिए दो निष्ठाएं, ज्ञान में कर्म की उपस्थिति नहीं हो सकती और कर्म में लगे हुए व्यक्ति में ज्ञान प्रकट है ऐसा नहीं कह सकते हैं, क्योंकि ज्ञानाग्नि ही सर्वकर्माणि भस्मसात कुरुते इत्यादि बातें। मतलब उतना विस्तार आपको नहीं अपेक्षित है, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये बात साफ हो जाए कि कोई मतभेद का विषय ही नहीं है। अभ्यास के समय में आपको किसी एक पद्धति को चुनना ही पड़ता है, इसलिए एक पद्धति चुनी गई है।
ये
अनेक अलग अलग पद्धतियों के जानकार बैठे हैं, उसके प्रति रुचि रखने वाले बैठे हैं।
हर मान लीजिए कोई कोई चीज़ बननी है तो उसके कई फॉर्मूले हैं, उसमें से एक फॉर्मूला ये लग रहा है, अगर इसको आसान भाषा में मैं कहूँ।
जी, एक फार्मूला ये, बिल्कुल।
अच्छा, उसमें एक बयान और मैंने सुना, शंकराचार्य जी ने कहा कि प्रधानमंत्री प्राण प्रतिष्ठा करेंगे तो क्या हम ताली बजाएंगे? तो क्या ये भी मतभेद है क्या कि प्रधानमंत्री से नहीं किसी संत या शंकराचार्य से प्राण प्रतिष्ठा करानी चाहिए थी?
अब ये शंकराचार्य जी ने कहा है, वो वयोवृद्ध हैं और परम पूज्य हैं, इस देश के बड़े मान्य मनीषी हैं। उन्होंने इस कहने के पीछे क्या औचित्य रखा है वो आपकी पहुंच में है, उनके सामने जाकर के निवेदन करना चाहिए। हम लोग उनके आगे बालक हैं, उनके किसी बयान पर हम क्या टिप्पणी करें।
अच्छा, एक चीज़ मैं, बहुत सारे लोग हैं जो नहीं जानते हैं, उनसे मैं आपके माध्यम से जानना चाहूँगा कि जो चार शंकराचार्य हैं वो कहाँ रहते हैं और उनका जो मठ है वो उन मठों को किन नामों से जाना जाता है और शंकराचार्य का हिंदू धर्म में क्या महत्व है?
भगवत्पाद आदि शंकर ने भारतवर्ष की यात्रा करते हुए दक्षिण से लेकर के उत्तर तक के पूरे भारत को आध्यात्मिकता और धार्मिकता के विचार में एक सूत्र किया।
जी।
और जो वैदिक परंपरा है, जो सनातन धर्म की परंपरा है, जो बहुत क्षीण हो गई थी, उसको उन्होंने पुनर्जीवित किया, इसका उनको श्रेय है। पर चूंकि वो एक कार्यकाल के बाद उन्हें जाना था, सबको यहाँ आकर जाना होता है, उन्होंने इस परंपरा को सुदृढ़ करने के लिए चार पीठों की स्थापना कर दी और चार वेदों के चार वेदांत वाक्य उनको उदाहरण माने आदर्श वाक्य के रूप में दे दिए। और इस माध्यम से उन्होंने एक विराट परिकल्पना की कि यह धर्म प्राण जो देश भारत है, ये समग्र रूप से धर्म के अनुशासन में बना रहे। और उसके लिए पूर्वामनाय पश्चिमामनाय करके द्वारिका पीठ और गोवर्धन पीठ और श्रृंगेरी पीठ इत्यादि करके चार पीठ बन गए, चारों के चार महावाक्य बन गए।
द्वारका पीठ, श्रृंगेरी पीठ और और कौन सी पीठ आपने बताई?
गोवर्धनपुरी, गोवर्धन, हाँ, चार पीठ बने और उनमें से सबकी चर्चाएं आ रही हैं, सब आपके सामने हैं और चारों पूज्य शंकराचार्य हैं।
गोवर्धनपुरी, चार।
और उन सबकी मर्यादा इस आधार पर बनी कि भारत में एक बात तो हमें ये समझनी होगी, कुछ हम लोग जो भ्रम में रहते हैं कि शंकराचार्यों का महत्व क्या है, ये परिभाषित नहीं हो सकता है, क्योंकि किसी का महत्व परिभाषित होता है महत्व देने वाले व्यक्ति के मूल्य बोध से।
जी। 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 जी।
हम जब किसी को महत्व देते हैं, सम्मान देते हैं, तो ये निर्भर करता है कि हमारे भीतर सम्मान को पहचानने की क्षमता कितनी है।
जी।
किसी एक व्यक्ति के भीतर सम्मान की क्षमता इतनी है कि वो सिर झुकाकर प्रणाम करता है, और किसी एक के भीतर इतना महत्व देने की क्षमता है कि वो उनके साथ अंचला लंगोटी लगाकर उनका शिष्य बनकर अपना जीवन उनके अनुशासनों को समर्पित कर देता है। ये अपरिभाषेय है। धर्मशास्त्र में हमारे यहाँ हिंदू परंपरा में हमारे शंकराचार्य धर्म के विषय में जो निर्णय देते हैं, उनके ज्ञान, उनकी तपस्या और पीढ़ियों में उनके द्वारा जो किया गया उपकार है इस लोक पर, इसके आधार पर ही उनका मूल्य पहचाना जाता है और सारा समाज उनकी बात को शिरोधार्य करता है। बहुत बार ऐसा भी होता है कि मान्य शंकराचार्यों के जीवन मूल्य और उनकी स्थितियाँ बहुत उदात्त हैं, उनकी कही गई बातें लोक में लोगों के लिए व्यवहार में बहुत संभव नहीं होती, तब भी वे उसको शिरोधार्य करते हैं, उसका प्रतिवाद नहीं है।
जी।
हम जितना कर सकते हैं उतना करेंगे, नहीं भी हम कर पाए हैं तो भी ये उनका कथन होने के कारण प्रमाण है और सम्मान का विषय है। इसी तरह ये देश चल रहा है।
हम्म। अच्छा, मैं आप एक दो चीज़ और जानना चाहता हूँ आपसे बातचीत करते हुए मेरी थोड़ी नज़र आपके तिलक पे गई तो थोड़ा अलग तरीके का तिलक लगा।
हम्म।
मैं कुछ साधुओं को देखता हूँ वो अलग तरीके के लगाते हैं।
और इस पर लल्लन आपको मैं आमंत्रित करता हूँ कि केवल विवादों की जगह न जाएं, जो कुछ संवाद और सुरुचि भरी पड़ी है इस देश में उस पर भी काम करिए।
हाँ। नहीं तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि अलग अलग अखाड़ों की हाँ।
मैं अब मेरी पूरी बात सुने तो यही तो मैं कह रहा हूँ कि आप Ayodhya आएँ और देखें कि केवल वैष्णवों के यहाँ ऊर्ध्वपुंड्र के कितने प्रकार हैं जी, और वो सैकड़े में हैं, और उस पर शोध हुआ है, उस पर काम किया गया है।
अच्छा। अच्छा।
डॉक्टर भगवती सिंह ने बहुत शानदार काम किया है, आप उसको पढ़ें।
हाँ।
और जैसे त्रिपुंड में भी परंपराएं हैं आचार्यों की, तिलक एक तो हम जिसके शरणागत हैं उस हमारे इष्ट का चिन्ह है ये, उसके साथ इसमें जो तत्व उपयोग किए जाते हैं उनके अपने भौतिक और आध्यात्मिक गुण हैं, वो प्रभाव करते हैं।
हाँ। अच्छा।
फिर ये एक तरह के गणवेश का कार्य करते हैं, ये बताते हैं कि आप उपासना में, आप धार्मिक व्यवस्था में किस परंपरा से हैं, तो इससे आपके लिए अपना जीवन बरतना आसान होता है।
हम्म।
हमने जो धारण कर रखा है ये रसिक परंपरा का तिलक है श्री रामानंद परंपरा में, तो हमने श्वेत ऊर्ध्वपुंड्र के साथ साथ ये पूज्य स्वामी गोमती दास जी महाराज की परंपरा में है। श्री बिंदु इसमें बढ़ गया है तो ये किशोरी जी को व्यक्त करता है, श्री लगा हुआ है तो ये श्री संप्रदाय है, मतलब हम जानकी जी को मानने वाले, मतलब युगल की उपासना करने वाले हैं।
अच्छा।
इसमें आपको Ayodhya में हमारे लश्करी मिलेंगे जिनके बीच में भी सफ़ेद है। फिर इसमें आप जाएंगे हमारे यहाँ बिंदु गद्याचार्य जी महाराज के यहाँ बिंदु परंपरा है तो ये सफ़ेद के साथ उनके यहाँ बीच में सफ़ेद बिंदी लगी हुई है।
हाँ।
फिर थोड़ा और भीतर प्रवेश कर जाएंगे तो बिंदी भी Ayodhya में अठन्निया चवन्निया हो गई है, एक बड़ी बिंदी एक छोटी बिंदी का तिलक है।
हाँ। हाँ।
इस तरह करके फिर आप हमारे यहाँ पुष्टि मार्ग में जाएंगे, निम्बार्क परंपरा में जाएंगे, ये सब तिलक भगवान के स्वरूप के साथ साथ आचार्यों के स्वरूप से बढ़े हैं। धर्मानुशासन शास्त्र के साथ साथ गुरु परंपरा से आगे बढ़ता है। जिसके जो गुरु हुए, जिसके जो आचार्य हुए, उन्होंने तदनुरूप अपनी परंपरा को विकसित करते हुए उपासना में कोई अनुभव पाया। बिंदु गद्दी की परंपरा ही यही है कि श्री किशोरी जी ने हमारे पूर्वाचार्य जो उसमें हुए उनको उनके माथे में तिलक कर दिया।
और वो बिंदु उन्होंने धारण कर लिया कि ये भगवती जी का प्रसाद है, अब ये बदलेगा नहीं, वही तिलक चल पड़ा। ऐसे महापुरुष हुए हैं जिनके इष्ट ने उन पर अनुग्रह करके अपने हाथों से उनको चिन्ह प्रदान कर दिया और वो तिलक उनका बन गया।
अच्छा।
तो ये महापुरुषों की अनुभूतियाँ हैं। धर्म के प्रमाण में शास्त्र वेद तो होते ही हैं, उपासक की अपनी अनुभूतियाँ भी प्रमाण बनती जाती हैं और उनसे परंपराएं आगे बढ़ती हैं। तो इस तरह बहुत सारे तिलक हैं
बहुत बहुत वृहद है इसको समझने के लिए मतलब घंटा दो घंटा चाहिए।
जी। ये हजारों लाखों वर्षों की परंपरा में आगे बढ़ा है। इसको लेकर बहुत सारे शास्त्र हैं।
हाँ।
तिलक कैसे बनना चाहिए, उसकी माप कैसी होनी चाहिए, उन शास्त्रों के आधार पर उनका अनुभव करने वाले आचार्यों के द्वारा जो समझा गया है फिर आगे बढ़ाया गया है, वो परंपराएं हैं। बीच में कई विलक्षण घटनाएं हैं। भगवान वेंकटेश का तिलक उनकी आंखों से लगता है, तो आप उस पर ही एक स्टोरी करिए तो आपको दिखेगा कि उसके पीछे कितनी शानदार एक कथा जुड़ी हुई है।
हम्म,
कैसे कैसे ये परंपराएं आगे बढ़ी हैं, कैसे इसमें जानकी जी व्यक्त होती हैं, कैसे इसमें हनुमान जी व्यक्त होते हैं, कैसे इसमें राम जी व्यक्त होते हैं। तो ये सब तो बहुत रोचक विषय है और जाना चाहिए, तो इस पर भी काम करेंगे।
जी। कोशिश प्रयास करेंगे हम इस पे इत्मीनान से बात की जाए।
आपका स्वागत है।
अच्छा, आपने बातों में बताया कि आप रामानंद संप्रदाय के हैं, तो जैसे कुछ दिनों पहले मैंने अखबार में पढ़ा तो जो चंपत राय जी हैं उनका एक वक्तव्य छपा था कि मंदिर रामानंद संप्रदाय के लोगों का है, सन्यासियों शैव वैश्य का, शैव और शाक्त का नहीं है।
जी जी जी।
तो इस पे आपका क्या कहना है?
इस विषय पर तो चंपत जी Ayodhya में ही रहते हैं, उनसे पूछना चाहिए कि उन्हें क्या क्या कहना है। हम तो ये जानते हैं कि मंदिर भगवान के होते हैं और सभी मंदिरों में उनकी पूजा परंपरा की मर्यादा के लिए किसी एक पद्धति का आश्रय लिया जाता है।
हाँ।
इसी आधार पर हम मंदिरों को संप्रदाय से जोड़ते हैं। मंदिर सदैव परमात्मा के हैं और परमात्मा सबके हैं। अब लेकिन
इस पे इस पे भी शंकराचार्य ने नाराजगी जताई कि अगर ये रामानंद वालों का मंदिर है तो आप दे दीजिए, आप क्यों वहाँ पे हैं, और जो है दे दीजिए रामानंद वालों को मंदिर दे दीजिए, और हमसे चंदा क्यों मांगा, हमने भी चंदा दिया, आप कह रहे हो कि शैव और जी
इस देश में हम अभिनव जी, हम साधु हैं, हमारा काम है अपनी उपासना, अपनी साधुता की सीमा में कोई बात कहना। आदरणीय चंपत जी Ayodhya में हैं और पूज्य शंकराचार्य जी भी भारत में हैं और आपकी तो बड़ी पहुंच है, सब जगह आते जाते हैं, सबसे मिलिए और सबके कथनों के तात्पर्य उनसे पूछिए। हम लोग Ayodhya में रहते हैं, महात्मा हैं और दोनों ही महापुरुष जिनका आप नाम ले रहे हैं वे लोग वरिष्ठ हैं, उन्होंने अपना बहुत जीवन दिया है। हम उनकी किसी बात का अर्थ बताएं तो ये हमारी मर्यादा के बाहर की बात है।
अच्छा, अब 22 तारीख ज़्यादा दिन दूर नहीं है, तो Ayodhya में और Ayodhya आपके जो शिष्य हैं उनमें Ram Mandir को लेकर के क्या उत्साह है, क्या चर्चा है? आपको न्योता आया, आप जाने वाले हैं?
इसको फ्रेम बड़ा करिए इसका।
हाँ,
Ayodhya मैं और मेरे शिष्य, ये परिधि बहुत छोटी है।
ये तो पूरे विश्व में हिंदू जहाँ हैं उनके लिए है, लेकिन
हाँ जी, इसको इस तरह कहिए कि देश दुनिया भर में, और मैं थोड़ा सा इसमें और आगे जोड़ना चाहता हूँ ये बात, मैंने लिखा भी है इसको, जो मानवतावादी समाज है वो दुनिया भर में प्रसन्न है।
जी। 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 जी।
अब आप कहेंगे ये ऐसा कैसे?
जी।
हम केवल साधुओं की आंख से ही क्यों देखते हैं?
हम्म।
हम उनकी आंख से देखें जो रामानंद रामानुज शंकर परंपरा के बाहर होकर कहते हैं कि नहीं, मनुष्यता मूल्यवती है और इसके लिए देखा जाना चाहिए। तो इसी देश में इकबाल, बाद में उनकी एक विचारधारा अलग प्रकट हुई, पर अल्लामा इकबाल ने कहा है राम के वजूद पे हिंदुस्तान को नाज, हिंदुस्तान को श्री राम के अस्तित्व पर गर्व है।
जी।
तो जाति और संप्रदाय कहाँ रहे? हिंदुस्तानी होने के नाते यदि श्री राम का वैभव प्रकट हो रहा है तो हर वो व्यक्ति गौरव करेगा जो अपने को हिंदुस्तान से संबद्ध पाता है, जिसका भारतीयता से कोई नाता है। और मैं थोड़ा और आगे बढ़ता हूँ। हम लोग अपनी समझ में मानव जाति का आदि पुरुष महाराज मनु को कहते हैं, जिन्होंने ये Ayodhya बसाई, मनुना मानवेंद्रेण या पुरी निर्मिता स्वयं, ठीक है।
जी।
और उनकी वंश परंपरा में भगवान श्री राम प्रकट हुए, जिनको महर्षि वाल्मीकि ने कहा कि इक्ष्वाकु वंश प्रभुवो रामो नाम जनश्रुतः, जिनको वेदव्यास ने कहा कि मर्त्यावतारस्तुह्यमर्त्य शिक्षणम, मनुष्य होकर के मनुष्यता कैसे जी जाती है, अगर इसको मूर्तिमान देखना है तो श्री राम है।
जी। जी।
ये मंदिर की प्रतिष्ठा है, ये एक धार्मिक अनुष्ठान है, ये एक अंग है, पर इतने में ही इसकी परिभाषा शायद न्यायोचित नहीं है। इसे इस तरह देखा जाना चाहिए कि रामत्व की प्रतिष्ठा राम का नाम लेने पर व्यक्त होने वाले गुणों से है। एक आदर्श पुत्र जो अपनी सौतेली माँ के द्वारा कपटपूर्वक छीने जाते अपने राज्य पर एक दावा नहीं करता और कहता है मेरे लिए तो जंगल राज्य से भी बढ़कर है, और चला जाता है। एक पिता एक पुत्र जो एक गीध पक्षी को एक अबला स्त्री की रक्षा करते देखता है तो उसको गोद में उठाकर पितृतुल्य सम्मान देता है और कहता है कि तुम्हें वो स्थान मिले जो मेरे पिता को मिला है, क्योंकि आपने ये कार्य किया है। एक राजाधिराज ऋषि जिसके लिए अर्घ्यपाद्य लेकर खड़े होते अभ्यर्थना करने के लिए, वो राजाधिराज का बेटा जब वन में ऋषियों के यहाँ से होता हुआ गुजरता है तो वो एक भीलनी शबरी के घर पहुँचता है और उसका आतिथ्य स्वीकार करता है। और गोस्वामी जी की पंक्ति आप पढ़िए रामचरितमानस में, अभ्यर्थना करते हैं भगवान श्री राम शबरी की, कहते हैं एक भी गुण जिसमें होगा वो मुझे अत्यंत प्रिय है देवी, तुम में तो नौ गुण विद्यमान है। तो जब हम राम की बात करते हैं तो ये बात भी दिखाई देनी चाहिए। राजनीति पर बहुत इंटरेस्ट है सबका, मीडिया बहुत फोकस करता है, तो उस मीडिया को राम की वह राजनीति सामने लानी चाहिए जिसमें वो किष्किंधा में बाली को मारते हैं लेकिन उपनिवेश नहीं बनाते, Ayodhya का प्रतिनिधि बैठा दें। वे कहते हैं ये वानरों का साम्राज्य है, बाली दुष्ट थे मारे गए, लेकिन यहाँ राजा तो वानर ही बनेगा, सुग्रीव को सौंपते हैं। वो राम जो रावण को मारते हैं लेकिन उपनिवेश नहीं बनाते, ये राक्षसों की राजधानी है, रावण तो मारा गया लेकिन यहाँ राजा कोई राक्षस बनेगा, विभीषण को बिठाते हैं। रामत्व तो इस बात में व्यक्त होता है। तो जब राम की प्रतिष्ठा हो रही है तो इन सारे आयामों को भी सामने लाया जाना चाहिए जिसके लिए पीढ़ियों से ये देश राम को दोहरा रहा है। और मैं ये बात, मुट्ठी भर लोग होंगे वो तुलनात्मक रूप से जो भगवान और आराध्य होने के कारण राम को पूज रहे हैं।
जी।
बृहत्तर विश्व में अगर राम का स्मरण किया जा रहा है, कामिल बुलके आते हैं राम के मुरीद होकर के राम पर लिखते हैं, तो वो तो कोई रामानंदी नहीं थे, वो क्यों आए?
जी। जी।
उन्होंने कहा कि भ्रातृभाव, जब सारी दुनिया लड़ रही है भाई का हिस्सा पाने के लिए, उस अवस्था में एक भाई ऐसा है जो पाया हुआ राज्य छोड़कर बैठ जाता है, गड्ढा खोदकर चौदह वर्ष प्रतीक्षा करता है, खड़ाऊं को सिंहासन पर रख देता है। क्या दुनिया को ये नहीं देखना चाहिए? भाइयों के मुकदमे भरे पड़े हैं आज हमारे न्यायालयों में, और जब मेरी बातचीत होती है तो हमारे न्यायाधीश कहते हैं सबसे कठिन काम फैमिली कोर्ट का है, क्योंकि लड़ाई केवल मुद्दों की ही नहीं, भावनाओं की भी होती है, हल नहीं होती।
जी।
यदि यह देश राम का स्मरण करे तो मुकदमे कम हो जाएंगे, यदि यह देश राम को समझे तो तलाक कम हो जाएंगे, यदि यह देश राम को समझने और अनुभव करने लग जाएगा तो उसकी पीड़ाएं, उसके दुख कम हो जाएंगे। इसलिए भी ये प्रतिष्ठा ज़्यादा अर्थवती है, ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हम लोग तो बाबा जी हैं, राम जी के नाम की रोटी खाने वाले, उनका कीर्तन करने वाले, हम अपने सुख का कोई बयान नहीं कर सकते। लेकिन जो दुनिया श्री राम से इस तरह नहीं जुड़ी है, उस दुनिया के लिए भी श्री Ram mandir की प्रतिष्ठा एक बड़ा संदेश है। इसे केवल विवादों, केवल वितर्कों की सीमा में देखने के बजाय इसके जो सहज संदेश हैं उनमें भी देखा जाना चाहिए।
आप जा रहे हैं प्राण प्रतिष्ठा में?
जी अवश्य जा रहे हैं, बिल्कुल जाएंगे।
हाँ, क्या कार्यक्रम है उस दिन का?
सबके लिए एक जैसी बात है, बहुत सारे लोग हैं, देश के लगभग सभी प्रमुख चेहरे उसमें सम्मिलित होने वाले हैं। तो एक निर्देश सबके लिए है कि सुरक्षा के जो मानक हैं उनको पूरा किया जाए और सबके लिए स्थान है, सब लोग जाएं, आनंद लें, फलाहार वाले फलाहार करें, आहार वाले आहार करें, जल पिएं, पूज्य संतों का दर्शन करें, RamLalla का दर्शन करें और प्रतिष्ठा के बाद प्रथम बार भगवान RamLalla के गर्भगृह का पर्दा खुलेगा और दर्शन करेंगे। उस स्थिति में अपने को धन्य धन्य अनुभव करें। जी।
महाराज जी ने बहुत अच्छे से समझाया, बहुत अच्छे से बताया समय निकाल के। और ये बात सही है कि राम के रामत्व को अगर समझ लिया जाए तो जब लखनऊ के नवाब को अंग्रेज़ अंग्रेज़ों ने पकड़ लिया तो महिलाओं ने गीत गाया, हजरत जा रहे हैं लंदन, कृपा करो रघुनंदन। तो राम तो हर जगह हैं और राम के नाम पे जो राजनीति होती है वो भी हमसे आपसे छिपी नहीं है। वो पहले भी होती थी, वो अब भी हो रही है और वो आगे भी होती रहेगी। इसमें फ़िलहाल तो कोई संदेह नज़र नहीं आता। ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। महाराज जी ने बहुत अच्छे से समझाया, इसके लिए मैं मेरी तरफ से, हमारे जो तमाम दर्शक हैं उनकी तरफ से बहुत शुक्रिया आपका। आपको महाराज जी की बातें कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।